संगडाहा खड के साथ आज कालत मंदिर के पास एक नीजी बस के उपर एक बड़ा साप पत्थर जागिरा सभी सवारियां सुरक्षित पताई जा रही है बता दे कि यह बस घांटो संगडाहा से नहरा धार पुनर धार चलती है आज कर बरसात मैं ऐसे हाथ से अकसर देखने को मिलते है ऐसे मैं साप थानी पुरवक सफर करना चाहिए क्यूंकि गत दिनों सारा जंगल आग की भेंट चड़ा था और पत्थर यूँ ही टिके है पहारों पर जो कभी भी खिसक सकते है दिवे हिमाचल टीवी के लिए नहरा धार से संजीव ठाकुर की रिपोर्ट संग्डाहा खर के साथ आज कालत मंदिर के पास एक नीजी बस के उपर एक बड़ा सा पत्थर जोगिरा सभी सवारियां सुरक्षित पताई जा रही है बतादे कि यह बस घांटो संग्डाहा से नहरा धार पुनर धार चलती है आज कल बरसात में ऐसे हाथ से अकसर देखने को मिलते है ऐसे मैं साब्धानी पुरवक सफर करना चाहिए क्योंकि गत दिनों सारा जंगल आग की भेंट चड़ा था और पथर यूँ ही टिके है पहारों पर जो कभी भी खिज़क सकते है दिवे हिमाचल टीवी के लिए नहरा धार से संजीव ठाकुर की रिपोट संग्डाहा खड के साथ आज कालत मंदिर के पास एक नीजी बस के उपर एक बड़ा सा पत्थर जोगिरा सभी सवारियां सुरक्षित पताई जा रही है बता दे कि यह बस घंटो संग्डाहा से नहरा धार पुनर धार चलती है आज कल बरसात में ऐसे हाथ से अकसर देखने को मिलते है ऐसे मैं साब थानी पुरवक सफर करना चाहिए क्यूंकि गत दिनों सारा जंगल आग की भेंट चड़ा था और पत्थर यूँ ही टिके हैं पहारों पर जो कभी भी खिसक सकते हैं दिवे हिमाचल टीवी के लिए नहराधार से संजीव ठाकुर की रिपोट संगडाहा खर के साथ आज कालत मंदिर के पास एक नीजी बस के उपर एक बड़ा साप पत्थर जागिरा सभी सवारियां सुरक्षित पताई जा रही है बता दे कि यह बस घांटों संगडाहा से नहराधार पुनरधार चलती है आज कल बरसात मैं ऐसे हाथ से अकसर देखने को मिलते हैं ऐसे मैं साप थानी पुरवक सफर करना चाहिए क्यूंकि गत दिनों सारा जंगल आग की भेंट चड़ा था और पत्थर यूँ ही टिके है पहारों पर जो कभी भी खिसक सकते है दिवे हिमाचल टीवी के लिए नहराधार से संजीव ठाकुर की रिपोट